नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। रोटियाँ तो हर किसी के घर में बनती है और रोटी गेहूँ की ही अमूमन बनती है। गेहूँ को हमारे शास्त्रों में सोना से उनका तुलना हुआ है, जिसको हम कनक कहते हैं। इतने गुण होते हैं गेहूँ में जो सोने के बराबर शुद्धता गुण लिए हुए होता है और इसीलिए गेहूँ को कनक से तुलना की गई है। अब जब हम रोटियाँ बनाते हैं अपने घर में तो ये आपके जो पेट तो भरता ही है, संतुष्टि देता है, आपके स्वास्थ्य को बेहतर करता है। गेहूँ में ऐसी शक्ति होती है कि आपके वात, कफ, पित्त वाले पार्ट को बैलेंस करता है। तो आज हम बात करेंगे कि जब आप रोटियाँ बनाएँगे, आप किसी भी चीज़ की रोटी बनाएँ, चावल की बनाएँ, गेहूँ की बनाएँ या मैदे की बनाएँ, लेकिन रोटियाँ बनाने से पहले तवे को तो आप यूज करेंगे ना, चूल्हे पे डालेंगे, तो तवे पर ऐसा क्या डालें और फिर रोटियाँ बनाना शुरू करें करें कि जीवन में आपकी खुशहाली बढ़ जाए। देखिए क्या डालें ये तो हम बताएँगे, लेकिन इसके पहले एक खास जानकारी। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, रोटियाँ बनाना शुरू किए, फटाफट से दो चार बनाने हैं, बना के रख दिए, लेकिन आप हमेशा गलती कर देते हैं। छोटा सा रोटी, रोटी यानी थोड़ा सा आटा ही आप हल्का सा उंगली से दबा के आप रख सकते हैं तवे पे, कोई दिक्कत नहीं है। तो सबसे पहले और सबसे अंत में नियम जरूर करें, क्योंकि पहला और पिछला रोटी पर हमारा हक नहीं होता है, पहला रोटी पर हक होता है गाय का। अब महानगरों में गाय नहीं मिलती, कोई बात नहीं, आप उठा के कहीं साइड में रख दें, चींटियां खा लेंगी। पिछला कुत्ते का हक होता है। तो छोटा सा रोटी को आप जरूर रखें। और जब आप तवा को उतारती हैं चूल्हे से, तो ये छोटा वाला रोटी तवे पे ही रहेगा, फिर उसको उतारिए, फिर हटाइए, तो कोई दिक्कत नहीं। तवा से जुड़ी हुई एक और जानकारी आपके लिए, कभी भी उल्टा करके तवा ना रखें, ना खड़ा करके रखें और ना ही ओपन रखें, छिपा के रखें। काम हो गया, तवा ठंडा हो गया, उसको सफाई कीजिए, साफ कीजिए और छिपा कर रखें। गंदे तवे में कभी खाना मत बनाइए। तो चलिए हम मुद्दे पे आते हैं। जब आप रोटियां बनाएंगी तो आगे पीछे तो आपको छोटा-छोटा रोटी डालना है, लेकिन रोटियां बनाने से पहले जब तवा आपका गैस पे है, गर्म हो गया तवा, तब उस पर एक चुटकी नमक डाल दें। अब ये नमक में ना हल्दी होगा ना मसाले मिले होंगे, एकदम से प्लेन नमक होगा। उसको डालिए, किसी कपड़े, जो साफ कपड़ा आप यूज करते हैं किचन में, उसके सहारे पोंछकर नमक को हटा दें। अब रोटियां बनाना शुरू करें, फिर देखिए बरकत कैसे नहीं होती, आपका राहु शांत हो जाएगा। जीवन में जब राहु एक्टिव हो जाए ना, तो आकस्मिक रूप से परेशानियां बढ़ा देता है, अच्छी भी करता है तो बुरी भी करता है। तो लोग राहु से भी डरते हैं, जितना शनिदेव से डरते हैं उतना ही। तो रोटियां बनाने के पहले एक चुटकी नमक आपको डालना है। और इसके साथ ही बहुत सारे लोगों के घर में जैसे आप सादा रोटी खाना पसंद करती हैं, अगर संभव हो तो एक दो बूंद घी भी डाल सकते हैं तवे पे, तो अच्छा होगा।